आज को टॉपिक है आमले के फाइदें पहली टिप है डाबिटीज के मरीजों के लिए आमला बहुत काम की चीज़ है पीडित व्यक्ति अगर आमले के रस्त को प्रति दिन शेहत के साथ सेवन करें तो उसको बिमारी से राहत मिलें अगली टिप है एसिडिटी की समस्य होने पर आमला बेहत फाइदेमंद होता है आमले का पाउडर चीनी के साथ मिला कर खाने या पानी में मिला कर पीने से आपकी एसिडिटी से आपको राहत मिलें इसके अलावा आमले का जूस पीने से पेट की सारी समस्याईं से आपको निजात मिलता है अगली टिप है पत्री की समस्या में भी आमला कारगार उपाई साबित होता है पत्री होने पर 40 दिन तक आमले को सुखा कर उसका पाउडर बना ले और उस पाउडर को प्रति दिन मूली के रस में मिला कर खाए इस प्रियोग से कुछी दिनों में आपकी पत्री गल जाएगे अगली टिप है रत में हीमोगलोविन की कमी होने पर प्रति दिन आमले का रस का सेवन करना काफी लाप्रद होता है ये शरीर में लाल रत कोशिकाओं के निर्माण में सायक होता है और खून की कमी भी होने नहीं देगा अगला फाइदा है आँखों के लिए आमला अमरित समाज है ये आँखों की रोशनी को बढ़ाने में सायक होता है इसके लिए रोजाना एक चमच आमले के पाउडर को शहद के साथ लेने से लाब मिलता है और मोत्य बिन की समस्या भी खत्म हो जाती है अगला फाइदा है बुखार से छुटकारा पाने के लिए आमले के रस में छौंक लगा कर इसका सेवन करना चाहिए इसके अलावा दातों में दर्द हो या फिर कैविती आमले के रस में थोड़ा सा कपूर मिला कर मसूरों पर लगाने से आपको जल्थी अराम मिलता है अगली चिप है शरीर में गर्मी बढ़ जाने पर आमला सबसे बहतर उपाई है आमले के रस का सेवन या आमले को किसी भी रूप से खाने से ये ठंड़क प्रदान करता है इचकी या उल्टी होने पर आमले के रस को मिश्री के साथ दिन में दो से तीन बड़ सेवन करने से आपको काफी हद तक रहत मिलेगी अगली टिप है यादधाश बढ़ाने में आमला काफी फाइदेमन होता है। इसके लिए सुबह के समय आमले के मुरब्बा गाई के दूद के साथ लेने से लाब होता है। इसके अलावा आप प्रति दिन आमले के रस का प्रयोग भी कर सकते हैं। अगली टिप है चहरे के दाग दब्बे हटा कर उसे खूपसूरत बनाने के लिए भी आमला आपके लिए उप्योगी होता है। इसका पीस्ट बनाकर चहरे पर लगाने से तोचा साफ और चमकदार होती है और जुर्यां भी कम हो जाती है। अगली टिप है बालो को काला और घ धना और चमकदार बनाने के लिए आमला का प्रयोग बहुत ही खात है। इसके पाउडर से बाल धूने या फिर इसका सेवन करने से बालो की समस्याई से आपको निजात मिलता है। Thank you so much! Keep watching today for more videos! झालो को